नमस्कार, Asim Aryavart में आपका स्वागत है। मेरा नाम है गौरव और ये वीडियो का तीसरा और आखिरी भाग है। आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे विनती होगी कि चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो बिना समय गवाए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि बातें आगे क्या चली। इसीलिए जो परवेज़ खटक की जो बात कर रहे हैं पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर, उनके पास तो कोई मतलब as in he is a rubber stamp as a defence minister, so he can't really tell. जो उनके पास उनको मालूम ही नहीं है तो वो कहाँ से बातें करेंगे।
पाकिस्तानी एयर स्पेस का उल्लंघन किया, उसमें करीब सवा सौ किलोमीटर अंदर जाकर गिरी। तो फिर से ये सवाल उठ रहे हैं कि भाई ऐसा क्या हो गया, क्यों भारतीय मिसाइल को शूट डाउन नहीं किया गया? हालांकि पाकिस्तान में इसे लेकर प्रोपेगेंडा भी शुरू हो गया कि पाकिस्तानी एयर डिफेंस सिस्टम कितना मजबूत है कि उसने भारत के मिसाइल को मार गिराया है। ट्विटर पर एक पाकिस्तानी यूजर ने लिखा कि जो मिथ था कि Brahmos मिसाइल को इंटरसेप्ट नहीं किया जा सकता, वो मिथ मियां चन्नू में दफन हो गया। हालांकि मैं आपको बता दूं कि अभी ये क्लियर नहीं हो पाया है कि वो Brahmos मिसाइल ही है। इसके अलावा प्रोपेगेंडा फैलाने वाला सबसे बड़ा पाकिस्तानी यूट्यूब चैनल है हकीकत टीवी। उसने भी अपने वीडियो में दावा किया कि पाकिस्तानी एयरफोर्स ने Brahmos मिसाइल को इंटरसेप्ट किया है। हालांकि हकीकत टीवी के प्रोपेगेंडा को उसके पाकिस्तानी दर्शकों ने ही ध्वस्त कर दिया। कमेंट सेक्शन में उसके एक व्यूअर मोहम्मद बिलाल ने लिखा कि आईएसपीआर ने साफ कहा कि मिसाइल इंटरसेप्ट नहीं हुई है बल्कि अपने आप गिरी है। एक दूसरे यूजर इफ्तिखार अहमद ने भी वही लिखा कि डीजी आईएसपीआर ने कहा है कि मिसाइल अपने आप गिरी, ना कि पाकिस्तानी एयरफोर्स या फिर पाकिस्तानी एयर डिफेंस के द्वारा शूट डाउन हुई। एक और यूजर ने लिखा है कि आईएसपीआर की प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ी कंफ्यूजिंग थी, उन्होंने इंटरसेप्ट वर्ड का इस्तेमाल नहीं किया, उन्होंने कहा कि वो एक कम अहमियत वाली जगह पर गिरी है। प्रेस कॉन्फ्रेंस एनकरेजिंग नहीं थी। यानी कुल मिलाकर ये बात जो फैलाई जा रही है कि पाकिस्तानी एयर डिफेंस ने मिसाइल को मार गिराया, वो बिल्कुल गलत है।
पहली बात तो ये कि डीजीआईएसपीआर ने ये नहीं कहा कि वो हमने गिराया है, उन्होंने ये कहा है कि वो खुद गिरा है।
कई लोगों को मैं देख रहा था कि वो ये कह रहे थे कि जी पाकिस्तान ने इसको मार गिराया, लेकिन जो मैंने सुना वो ये था कि हमने इसको मार नहीं गिराया, वो खुद ही नीचे गिरी है तो गिरी है। ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है कि वो किस तरह जो है वो चीज जो है वो आ, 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 नीचे गिरी और हमने उसको इतनी देर क्यों नहीं रोका, क्या वो कहीं और जा रही होती, हम उसको मॉनिटर कर रहे थे। एनी how,
यानी ये बात तो साफ है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि पाकिस्तानी एयर डिफेंस सिस्टम में लूप था, तभी भारत की मिसाइल वहां तक पहुंच पाई। चलिए, आपने ट्रैक किया, आपको सब पता था, लेकिन आप उसे शूट डाउन नहीं कर पाए। और ये तब है जब अभी हाल ही में प्रधानमंत्री आपके जो इमरान खान हैं, उन्होंने कहा था कि कोई भी ड्रोन, कोई भी चीज आएगी तो वो शूट डाउन कर दी जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ।
और अब ये जो सवाल है कि भाई एयर डिफेंस सिस्टम क्या कर रहा था, ये सवाल का तो जवाब देना पड़ेगा, लेकिन अब मैं जो अगली बात करने जा रहा हूं वो जरा उसको न्यूट्रल होकर सोचिएगा। अगर ये मिसाइल भारत ने जानबूझकर फायर की है तो ऐसा क्यों नहीं हो सकता कि भारत ने यह सोचा हो कि चलो ऐसा करके एक बार टेस्ट करते हैं कि पाकिस्तानी एयर डिफेंस सिस्टम में क्या कोई लूप होल है, क्या कोई कमजोर कड़ी है जहां से भारतीय अपने मिसाइल को एंटर करा सकता है। तो अगर ऐसे सोचा जाए तो भाई भारत तो अपने मिशन में कामयाब हुआ। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि अगर ऐसी ही मिसाइल पाकिस्तान की तरफ से गलती से फायर की गई होती तब भी मैं ये सवाल उठाता, क्योंकि ये बिल्कुल जेन्युइन सवाल है। मिसाइल फायर करने में ऐसा नहीं होता कि बटन दबाया और मिसाइल उड़ चली। उसे टेस्ट फायर करना हो या फिर हकीकत में दुश्मन देश पर फायर करना हो, इसका एक लंबा प्रोसीजर होता है, उसमें कई लोग शामिल होते हैं, एक चेन ऑफ कमांड होती है। ऐसा नहीं हो सकता कि किसी एक ने चाह लिया कि मिसाइल फायर कर दूं तो ये मुमकिन नहीं है। फायर कमांड तभी एक्टिवेट होता है जब उसके सारे एलिमेंट एक साथ मिलकर कमांड को पूरा करें। इसमें उसके फायर कंट्रोल सिस्टम से लेकर ह्यूमन इंटरफेरेंस भी शामिल है। हाँ, एक बात हो सकती है कि मिसाइल फायर की गई पूरे कमांड के साथ, लेकिन बाद में तकनीकी खामी आ गई, वो कंट्रोल में नहीं रह गई और वो पाकिस्तान की तरफ मुड़ गई, या उसने कोई डिफॉल्ट नेविगेशन कमांड उठा लिया जिसमें पहले से ही पाकिस्तान का कोई टारगेट डाला गया होगा। कहने का मतलब यह है कि हकीकत तो पाकिस्तान कभी नहीं जान पाएगा कि क्या वाकई मिसाइल गलती से फायर हुई या फिर गलती की आड़ लेकर जानबूझकर फायर की गई।
जो हम लोग जो जानते हैं कि मिसाइल कैसे फायर होते हैं, कैसे अपने तब्दील करते हैं डायरेक्शन, तो ये बात मानने वाली नहीं है।
हम्म। हम्म।
कम से कम मैं नहीं मानता कि ये कोई गलती थी, गलती से फायर हो सकता है।
हम्म। बिल्कुल।
उसके बाद गलती से वो मुड़ मुड़कर पाकिस्तान की तरफ भी आ गया और गलती से ऐसे इलाके में चला गया और फिर गलती से गिर गया।
हम्म।
पाकिस्तान को कितना बड़ा खतरा था।
हम्म।
मेरा ख्याल है कि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में लेकर जाने वाली बात है, यूएन के लेवल पे लेकर जाने वाली बात है कि एक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल पाकिस्तान पर दागा गया है और उसके बहुत सारे वजूहात हो सकती हैं।
हम्म।
तो मेरा ख्याल है कि हमारा Reaction वीक है, कमजोर है।
ये बात मुझे सबसे ज़्यादा अपील की कि भारत ने ये तजर्बा करना था और उसने इस इलाके के अंदर जिस कॉरिडोर में करना था उससे एयर ट्रैफिक नहीं गुजरती, तो लिहाजा उसने किसी को बताना मुनासिब सम, नहीं समझा। सर्टन लेवल पे आके उनका उससे कंट्रोल हट गया और वो नब्बे के जाविये के ऊपर मुड़ के पाकिस्तान घुस गया। आप कहेंगे कि कितना अकलमंद बम्ब सी, वो परले पासे क्यों नहीं बढ़िया है, लेकिन क्या किया जाए, ठीक है। तो मेरा ख्याल है कि शायद इसको ये भी एक हो सकता है कि India ने पाकिस्तान की उस कैपेसिटी को चेक करने के लिए ये डाइवर्ट किया हो ताकि हम उसके ऊपर मिसाइल मारें और उसको हमारी लोकेशंस का, सलाहियतों का पता चल जाए, ठीक है।
जाहिर है इस पर लंबे वक्त तक चर्चा होगी, भारत में भी चर्चा होगी और पाकिस्तान में भी चर्चा होगी।
यही बात मैंने शुरुआत में कही थी कि आप कंक्लूसिव स्टेटमेंट्स नहीं दे सकते हैं कि ये जो अगर ये भारत की गलती है, सही है, ये भारत ने माफ़ी मांगी वो भी बात गलत है, लेकिन ये जो है कि आ, मतलब जो भी इसके बीच पीछे जो भी ऑपरेट कर रहे थे, जो भी ऑफिसर्स थे, उनको दोषी मान लिया जाए या दोषी करार दे के सख्त से सख्त सज़ा दी जाए, ये भी तो ये बहुत सारी जो बातें हैं वो हमें नहीं पता है क्या हुआ है। इसीलिए मैंने कहा कि इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, होने दें, उसके बाद ही जो भी कंक्लूसिव या जो भी कंक्लूजन आप निकाल सकते हैं वो आप निकालें, लेकिन पहले तो इन्वेस्टिगेशन होना ज़रूरी है। भारत सरकार ने और कुछ भी नहीं कहा है इस बारे में, तो इसीलिए कि पाकिस्तान क्या सोचेगा, वेस्ट क्या सोचेगा, इस तरह की बातें करना अभी जायज़ नहीं है। बिल्कुल अगर भारत के पॉइंट ऑफ व्यू से हम देखें तो अभी कुछ कहना इसमें बनता नहीं है, लेकिन अगर हम कहें कि दूसरे लोग क्या सोचेंगे तो हमने तो ये बहुत साल से देख लिया है। अभी अभी भी वही हमारी मेंटालिटी रहे तो हम अगला सौ साल भी इसी तरह गुजारते रहे कि कोई हम पे ज़रूर अटैक करे, हम जाके दूसरे से माफ़ी मांगते रहें, चाहे वो गलती ही क्यों ना हो, एक्सेप्टेड ये है कि हमने ये गलती की है, फिर भी हम माफ़ी मांगते रहें तो और अपने लोगों को ही पनिश करते रहें, मुआवजा भी दे दूसरे को और अपने लोगों को पनिश करते रहे। तो यही बात मैंने शुरुआत में कही थी।
और साथ ही एक और सवाल उठ रहा है भारत से, वो ज्यादातर सवाल उठ रहा है कि भाई Brahmos अगर मिसाइल थी, ये मान लिया जाए कि ये मिसाइल Brahmos थी, तो वो अब पाकिस्तान में जाकर गिरी है, अब क्या वहां जो उसका मलबा है, जो उसकी डबरी है, क्या उससे पाकिस्तान कॉपी कर सकता है Brahmos मिसाइल को? ये सवाल का जवाब देना इसलिए भी ज्यादा जरूरी है क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान अमेरिकी टोमाहॉक मिसाइल को कॉपी करके बना चुका है, वो भी तब जब ये मिसाइल पाकिस्तान में गिर गई थी। तीन बार पाकिस्तान के पीएम रहे नवाज शरीफ ने दावा किया था कि पाकिस्तान ने रिवर्स इंजीनियरिंग के जरिए अमेरिकी टोमाहॉक क्रूज मिसाइल की कॉपी बना ली है, जिसे बाबर मिसाइल कहा जाता है। पाकिस्तानी न्यूज वेबसाइट एक्सप्रेस ट्रिब्यून में छपा साल 2020 का यह आर्टिकल है। इसमें बताया गया था कि पाकिस्तान को अमेरिकी टोमाहॉक मिसाइल उन्हें बलूचिस्तान में मिली थी, जिसे वो लेकर आए, फिर उसे रिवर्स इंजीनियरिंग के बाद बाबर नाम से क्रूज मिसाइल बना ली। लेकिन उस टोमाहॉक में और इस भारतीय मिसाइल में फर्क है। टोमाहॉक उन्हें बिल्कुल सही सलामत मिली थी, यानी उसमें किसी तरह की कोई डैमेज नहीं थी। जबकि मान लें कि यह भारत की Brahmos मिसाइल ही है तो इसकी हालत तस्वीरों में देखी जा सकती है। यह पूरी तरह तबाह हो चुकी है, छोटे मोटे पुर्जों के अलावा और कुछ भी साबुत नहीं दिख रहा है। इसीलिए मेरे हिसाब से इसकी नकल बना पाना पाकिस्तान के लिए करीब करीब नामुमकिन है। बाकी इस पर अगर आपको ज्यादा जानकारी चाहिए तो अल्फा डिफेंस का चैनल है यूट्यूब, वहां पर उन्होंने इस पर बड़े ही विस्तार से वीडियो बनाकर रखा है, तो वहां पर आप जाकर देख सकते हैं। लेकिन
यहाँ पे मैं ऐड कर दूं कि चाइना ने Brahmos की एक कॉपी बनाई हुई है। ये जो मिसाइल है Brahmos, ये रशिया की एक मिसाइल है, उस पर बेस्ड है, ऑनिक करके कुछ नाम है उसका, उस पर बेस्ड है। तो चाइना ने उस मिसाइल को भी बनाया है, उसकी भी कॉपी कर ली है और Brahmos की भी कॉपी की हुई है। तो अगर चाइना चाहे तो पाकिस्तान को देगा वो, और इसीलिए और यहाँ पे वो ज़्यादा इजी रहेगा rather than reverse engineering this, जो भी पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है उस, उस मिसाइल को रिवर्स इंजीनियरिंग करने पे।
मोटा मोटी मैंने आपको बता दिया कि ऐसा कर पाना बहुत मुश्किल है जो हालात दिखे। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर पसंद आया है तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा लाइक कीजिए, क्योंकि सही और सटीक और सबूतों से भरा हुआ वीडियो यहां आपको मिलता है Defense Detective पर। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। और हां, जाते जाते, अ, उन लोगों से गुजारिश है जो पहली बार चैनल पर आए हैं, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि ऐसे शानदार वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। तो जल्दी हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।
तो आपने यही देखा यहाँ पे जो भी बातें की गई है। तो मैंने इनके वीडियोस बहुत बार देखे हैं। कुछ वीडियोस में ये पाकिस्तान की जो भी, अ, जो चैनल्स होते हैं उनको डिबंक करने की कोशिश करते हैं और एक दो बार उन्होंने समझाने की भी कोशिश की, लेकिन पाकिस्तान में वो मतलब जो समाज है वो दिखती नहीं है। तो ये आप हमारे घर में या हमारे जो भारत में ये एक मेंटालिटी हमेशा दिखती है कि आप बड़े का किरदा-, किरदार जो है वो निभाने की हम बार-बार कोशिश करते हैं, चाहे छोटा हम जो है वो हम पे बार-बार अटैक ही नहीं, हम पे जो युद्ध है वो भी थोपता चला जाए। तो ये मेंटालिटी जो है मैं नहीं समझता कि एक जायज़ मेंटालिटी है। आपको सत्तर साल के बाद भी कभी ना कभी एग्रेशन दिखाना ही पड़ेगा, वरना ये जो है एक नासूर की तरह हमारे लिए एक बहुत बड़ा एक वुंड बन जाएगा। और हम इसको वुंड को बनते देख रहे हैं, बार-बार देख रहे हैं। कश्मीर में हमने देख लिया है, और उसके अलावा भी अगर हम इसी उसमें देखें तो यूपीए के टाइम में, यानी जो हमारी प्रीवियस गवर्नमेंट थी उनके टाइम में जो छब्बीस ग्यारह हुए थे वो भी हमने देखा। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं उसके बाद भी हम यही स-, जताते रहे कि पाकिस्तान एक अच्छा मुल्क है, पाकिस्तान से हम आ, को आ, प्रेज करना चाहिए, चाहे वो दुश्मन है, पाकिस्तान के इंटेंशन सही हैं भारत के खिलाफ। मुझे नहीं लगता कि हम आ, मतलब उस दौर में अब रह चुके हैं कि हम पाकिस्तान में अपना ट्रस्ट, अपना फेथ उनमें रख सकें। अब वो चाहे कुछ भी करे, भारत को उससे ज़्यादा फर्क पड़ने वाला नहीं है।
तो ये बात मैंने आपके सामने रखी है। आपको ये बातें कैसी लगी? क्या जो Defense Detective का जो वीडियो है वो उनकी बातें आपको अच्छी लगी? तो मेरे मेरे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको <clears throat> कौन सा तरीका ज़्यादा अच्छा लगता है। और इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। अगली बार फिर एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हाजिर होता हूं। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।